किचन जो ख़त्म कर दिया है तब दूध वो कमरा निकला। यानी किचन ले लेता तो वो कमरा में नहीं निकलता।
कि वहाँ सर्वे में करते थे सहमति पे गए जी पच्चीस पच्चीस मीटर अलग से पशुवाड़ा के लिए दिया जाएगा। ये डीएम कहता था खुद, लेकिन किसी को कुछ नहीं मिला।
हम यहाँ कहाँ रहे अंधेरे में। अगर जो हमारे साथ ज़्यादा ना इंसाफी करेंगे तो हम ये इन्हें जो ये दिए ना ये पार्क, हम इनमें दफनाने शुरू कर देंगे अब।
नमस्कार, मैं धीरज मिश्रा और आप सभी का the Lallantop में स्वागत है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर के इस समय हम लोग Jewar आए हैं और Jewar आते ही सबसे पहले हम उस जगह पर गए जहां पर एक बहुत बड़ा airport बनाने का दावा किया जा रहा है। आज से करीब दो महीने पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस क्षेत्र में आए थे और उन्होंने जे-, Jewar airport का शिलान्यास किया था। वहाँ पे लोगों से बातचीत करने के बाद हमें पता चला कि इस, उस एरिया में जहाँ पे airport बनाया जाना है वहाँ के रहने वाले लोगों को करीब सात आठ किलोमीटर दूर एक कॉलोनी में बसाया जा रहा है। तो हमने ये सोचा कि एक बार चल के उस एरिया को देखते हैं कि वहाँ के लोग किस तरीके से रह रहे हैं। और यहाँ पे आने के बाद हमें पता चला कि यहाँ के लोगों को आप ये देखिए कि इस तरीके का छोटा-छोटा सा मकान बना के, मतलब ये खुद बनवाए हैं, इनको ज़मीनें दी गई हैं। पर व्यक्ति अगर जो अट्ठारह साल की उम्र से ऊपर है तो पचास मीटर के हिसाब से ज़मीन दी गई है। और लोगों में काफ़ी नाराज़गी है इस बात को लेकर के कि उनके बसे बसाए गांव को, उनके बसे बसाए घर को, अ, प्रशासन ने आनन फानन में उजाड़ दिया, उन्हें वहां से निकलने तक का भी मौका नहीं दिया गया। और लंबे समय से वो, अ, कुछ लोग रेंट पे रह रहे थे, कुछ लोग किसी रिश्तेदार के यहाँ रह रहे थे। और अब इस जगह पे जो उन्हें ज़मीन दी गई है उस जम-, ज़मीन का जो एरिया है वो काफ़ी कम है, ऐसा लोगों का दावा है। और, आ, उसको ही-, वो यहाँ पे इस, उ, उ, इन घरों को अपने तरीके से बनवा रहे हैं, लेकिन इसमें तमाम तरीके की दिक्कतें उन्हें आ रही हैं। आइए एक बार पहले हम आपको एक सैंपल दिखा देते हैं कि जो Jewar airport बनाने के लिए, अ, जो ज़मीन दी गई है और उसको लेकर के जो जगह लोग, अ, घर बना रहे हैं उस वो किस शेप में है, कितना, अ, कितना स्पेस है उसमें। तो एक हमारे सामने देखिए कि ये अभी, अ, ये घर बन रहा है। इधर आ जाओ बाबू तुम, ये देखिए, ये इनको, अ, यहाँ से लेके यहाँ तक इतनी बड़ी ज-, ज़मीन, अ, इतना स्पेस दिया गया। आपका है भैया?
हाँ जी।
किसका है ये?
इरफान आज इरफान।
क्या नाम हुआ आपका भैया?
इरफान।
इरफान। तो इरफान जी ये बताइए कि, अ, आप कहाँ, कौन से गांव से आए हुए हैं?
नंगला शरीफ खां से है।
नंगला शरीफ खान। अच्छा, तो कितनी ज़मीन आपको यहाँ पे दी गई है?
हाँ ये दिए जी जो भी पचास मीटर की, ये दिए जो पचास मीटर की, इसमें देख लो तुम।
हाँ, अब गांव में कितनी ज़मीन थी आपकी?
गांव में तो रहती बतेरी थी रहने के लिए, तो इससे तो बहुत ही ज़्यादा थी, लेकिन यहाँ तो बहुत ही कम दिए।
हम्म।
अब इसमें देख लो तुम क्या कि दो कमरे बन सकते।
थोड़ा अंदर एक बार एक बार चल के हमें दिखा दीजिए कि क्या है, थोड़ा सा देख लें कि सरकार का दावा है कि विस्थापन का कार्य बड़ा जोर शोर से चल रहा है और पूरी व्यवस्था की गई है। तो आप थोड़ा सा हमें एक एक अनुमान हमारे दर्शकों को दीजिए। अच्छा, एक ये कमरा है आपके लिए,
हाँ जी, यही बड़ा कमरा निकल रहा बस, और बाकी हाँ,
सबसे बड़ा कमरा ये है। अच्छा, और
और जो किचन लेते तो फिर इसमें ये कमरा भी नहीं रहता। ये किचन ख़त्म करके नहीं, यहाँ पे एक ये छोटा सी बैठक निकालते एक सामने वाली।
अच्छा अच्छा, एक ये है, ओके, और फिर
हाँ जी, और एक वो सामने वो बैठक से है।
अच्छा आइए आइए।
और ये जीना ले दिया इसमें देख लो, इसके नीचे लेटरिन बाथरूम ले तो फिर वो नहीं रहता रास्ता, बहुत दिक्कत होगी।
तो इसमें आप क्या बनाएंगे?
देख लो तुम, ये लेटरिन बाथरूम मान लीजिए यहाँ पे।
लैट्रिन बाथरूम। अच्छा, और ये आगे का कमरा हो गया
हाँ, ये भी कमरा जो निकला ना अंदर का, किचन खत्म करके नहीं तब निकाला गया वो।
जी।
किचन जो खत्म कर दिया है तब दूध थी वो कमरा निकला, यानी किचन ले लेता तो वो कमरा भी नहीं निकलता। इतनी कम जगह है यहाँ पे।
तो आइए आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ये बताइए कि वहाँ पे गांव में कितनी ज़मीन थी आपकी?
गांव में तो देखो दूर खेती बाड़ी भी थी और वैसे रहने की जगह तुम जानो हो, एक एक बीघे में बना रखे हैं पब्लिक ने अपने घर मकान।
हाँ हाँ।
हाँ, अब यहाँ मेरे परिवार में हम सात भाई हैं।
आपके परिवार में कितने लोग हैं? तो ये सात लोगों के लिए है?
नहीं नहीं, ये एक के लिए है, सात लोगों के लिए तो अलहदा अलहदा है। वहाँ से उनको अलहदा है, इनको अलहदा है, सातों प्लॉट अलहदा अलहदा।
हाँ हाँ।
हाँ, पचास पचास मीटर के अलहदा अलहदा सबके लिए, मम्मी के लिए अलहदा।
हम्म हम्म।
हाँ,
अच्छा, तो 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 ये बताइए कि वहाँ पे ज़मीन का मुआवजा आपको मिल गया?
बस यही है। हाँ, मिल गया माँ जो मिल गया। भाई है दो छोटे वाले, एक सिस्टर ही, उनके पैसे अब तक नहीं आए।
हाँ हाँ।
दलालन को दे दे, नु कह नु इतने रुपए देंगे, आधे आधे में करवा, काय को का अब तक रुपये भी नहीं आए, छः महीना तो अब तक हो गया हमें। और तीन लाख रुपए और उल्टे कर्जा के लेके दे दिए ब्याजू, अब तक भी खा खा के पेट बैठ गए, वो क्या बोलते हैं उसे, पटवारी हुए, ये सब खा खा के बैठ गए, किसी ने अब तक पैसे नहीं डाले।
हाँ हाँ।
बस यही हुआ, बस हमारे पैसे आ जाओ, बस इतनी इच्छा है हम तो।
नहीं तो कुल कितना कितने रुपए मुआवजा आपको मिला था?
हमें क्या मिला इसके, जो हमारे घर गांव में मकान था उसके मिले हमें डेढ़ लाख रुपए, तो डेढ़ लाख में बना लो इसे जाके, नहीं अब डेढ़ लाख में तुम लगा लो कितना बना लेंगे डेढ़ लाख में।
नहीं, सिर्फ डेढ़ लाख मिला आपको?
डेढ़ लाख मिला।
और ज़मीन का कुछ नहीं? ज़मीन भी तो थी।
नहीं, जमीन का क्या, आप जमीन का बताना, जो जमीन है जो घर है ना गांव में, उसका ही डेढ़ लाख दिया पूरा ही। अब उस डेढ़ लाख में लगा लो तुम जहाँ पर रह रहे जिस घर, वैसे जंगल की ज़मीन तो ही नहीं हमारे, जो रह रहे थे जिसमें, उसका ही डेढ़ लाख रुपए दिया कि डेढ़ लाख में अब तुम लगा लो क्या बना लेंगे यहाँ पे, बन जाएंगे घर मकान।
हाँ हाँ। अच्छा,
हाँ, बस यही है।
गांव की ज़मीन का तो कोई पैसा दिया ही नहीं है। जो लाल डोरा में ज़मीन थी उसका कोई पैसा नहीं है। जो खत लाल डोरा में थे गांव में, ये जो लाल डोरा में थे, लाल डोरा में किसी को कोई मुआवजा नहीं दिया है।
आप लाल डोरा गांव से हो? अच्छा। हाँ, हाँ।
मलबे का पैसा दिया है, मलबे का भी किसी को कितना ही दे दिया, और किसी को तो ये लगा लो जिसके दस लाख लग रहे हैं कहे तो उसके दो लाख रुपए दे दिए मलबे के। बहुत कम पैसा मिला पब्लिक को। और ना ही किसी को कोई पहले जो ये सहमति ले लेते हैं कि पशुवाड़ा मिलेगा हर आदमी को, गांव में आदमी गाय भैंस रखता, आज तक ना किसी को कोई पशुवाड़ा मिला है। जबकि वहाँ सर्वे में करते थे सहमति पे गए जी पच्चीस पच्चीस मीटर अलग से पशुवाड़ा के लिए दिया जाएगा, ये डीएम कहता था खुद, लेकिन किसी को कुछ नहीं मिला। और ना ही अभी शमशान घाट कोई है, ना ही कब्रिस्तान है, ना ही कोई मंदिर का पैसा आया अभी तक, ना कोई मस्जिद का पैसा आया अभी तक। और जो अठारह <clears throat> सन दो हज़ार अठारह में जो अठारह साल का बच्चा उसी का पैसा आया है। बाकी जो अब बीस में जैसे एक पैसा दिया हमें बीस में इक्कीस में, उसकी जो मतलब बालक इक्कीस में कोई वो नहीं करी है बालक की, जैसे बीस साल का होगा बालक, जो अठारह में होगा अठारह साल का, उसके लिए ही आया है प्लॉट भी और पैसा भी। जैसे मुआवजा दिया हमें बीस में और इक्कीस में, उसका कोई नहीं, वो दो तीन साल काट दिए। तो बहुत ही समस्या है जी। और एक हमारे भरी बरसात में मकान तोड़े गए, पंद्रह दिन का भी टाइम नहीं दिया हमें, वहाँ से तोड़ फोड़ करके तुरंत भगा दिए यहाँ। यहाँ ना जब आए उस टाइम पर ना कोई लाइट की व्यवस्था, कोई व्यवस्था नहीं, खाली ये प्लॉट काट के दे दिए जाओ। अब कोई आदमी पंद्रह हज़ार रुपये किराए के दे रहा महीना में, कोई बीस दे रहा है, कोई रिश्तेदारी में जाके पड़ा, बड़ी मुश्किल मतलब परेशानी सामना करा पब्लिक ने यहाँ। तो ये बहुत बड़ी समस्या है।
अभी अभी यहाँ रहने पे क्या दिक्कतें आ रही हैं?
तो अभी यहाँ बहुत दिक्कत है। अभी पहली बात तो मकान कंप्लीट नहीं है अभी, जो बिजली कनेक्शन है।
जो हमारे वहाँ मीटर है वो मीटर ना लगाए जा रहे। हमारी मांग तो यही है कि जो हमारे वहाँ मीटर है वे मीटर यहाँ फिट करे जाएं। हम यहाँ कहाँ रहे अंधेरे में, ना तो लाइट की व्यवस्था कर रहे हैं, ना कोई नाली वाली इनकी व्यवस्था कर रहे हैं। ये हमारे साथ हमारे साथ इनने धोखा करा है बहुत ज़्यादा।
नहीं, लाइट तो लगा दिया है ये।
झूठ बोल बोल कर हम पर सहमति लिखवा ली, झूठ बोल बोल कर सहमति लिखवा ली कि सहमति दो हमें, कि हम ये भी देंगे ये भी देंगे, हमें ना दिया कुछ भी, और हमारे साथ ही ये धोखा करा है। यहाँ ना नाली है, ना बारिश हो जाए यहाँ इसमें खिंचड़ते डोलो, यहाँ पशु वाड़ा ना दिया। हमारे मीटर है वहाँ के मीटर काट के फेंक दिए, मीटर ना लगा रहे यहाँ, कह रहे हैं नया कनेक्शन करवाओ, ग्यारह ग्यारह हज़ार रुपये के कनेक्शन की मांग रहे हैं। हम कहाँ से करें ग्यारह हज़ार रुपये देंगे, गरीब आदमी है यहाँ, हैं, हम कहाँ से देंगे इतने रुपये।
हमारे जो रोजगार है रोजगार छूट गए, जो रोजगार है रोजगार छूट गए, और हम ला के यहाँ पटक दिए। यहाँ बियाबान जंगल है, जब हमने यहाँ आके नहीं, हम किराए पर हैं, ग्यारह ग्यारह बारह बारह हज़ार रुपये किराए के दिए। कोई रिश्तेदारी में फंसा हुआ है, कोई कहीं फंसा हुआ है, और हम ला के यहाँ डाल दिए। <clears throat> बताओ। और किसी को तो किसी के घर में लगे हुए हैं दस लाख रुपए, उसके दे दिए पाँच लाख रुपए, जाओ बनाओ। हमारे साथ ये धोखा करा है इनने।
कौन से गांव से आप आए हैं यहाँ?
नंगला शरीफ खां से आए हैं हम।
अच्छा, नंगला शरीफ खान।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा, हम यहाँ पे आए तो कुछ लोग बता रहे थे कि यहाँ शमशान की भी दिक्कत है।
ना शमशान है ना कब्रिस्तान है। अगर जब हमारा कोई मर जाता है, डेड हो जाती है, उसे कहाँ लेकर जहाँ Jewar वाले मना कर देते हैं, हम नहीं दाबन देंगे, हम नहीं फूकन देंगे। बताओ हम कहाँ लेकर जहाँ। अगर जो हमारे साथ ज़्यादा ना इंसाफी करेंगे तो हम ये इन्हें जो ये दिए ना ये पार्क, हम इनमें दफनाने शुरू कर देंगे। अब यही वो है, और कोई उपाय ना है हमारे लिए। ना मस्जिद के रुपए दिए हैं, ना मस्जिद के लिए जगह बता रहे हैं कि ये तुम्हारी मस्जिद के जगह है।
अच्छा, गांव में गांव में मस्जिद थी?
हाँ, गांव में मस्जिद थी, दो दो मस्जिद थी, छह गांवों के लिए एक मस्जिद दी है। उसे भी बता ना रहे हैं कि यहाँ तुम्हारी मस्जिद की जगह है, यहाँ ईदगाह की जगह है, यहाँ तुम्हारी कब्रिस्तान है। कब्रिस्तान तो दे ही ना रहे हैं, अभी बता ही ना रहे हैं कब्रिस्तान है या ना है। ना मंदिर है, ना मस्जिद है, ना कब्रिस्तान है, ना शमशान घाट है, ना हमारे पंचायत घर है वहाँ, ना पंचायत घर है। चौपाल बनी हुई है, ना कोई चौपाल है, कुछ भी ना दे रहे हैं। वहाँ ईदगाह ही ईदगाह भी ना दे रहे हैं।
कुल कितने गांव के लोग आए हुए हैं यहाँ पे?
यहाँ ऐसे हैं कोई सात छः गांव आए हुए हैं इसमें।
अच्छा,
हाँ, सा, सात गांव हैं।
और कितने लोग होंगे एक अंदाजा आप बताएं, कितने परिवार मतलब?
बारह हजार परिवार के करीब हैं।
बारह हजार।
हम्म।
अच्छा,
बारह हजार परिवार वहाँ से जो आए हैं, बारह हजार के करीब हैं।
हम्म। अच्छा, सरकार का ये है, उनका एक क्लेम है कि Jewar airport बनने से इस क्षेत्र का बहुत ज़्यादा विकास हो जाएगा और जो लोगों को यहाँ से विस्थापित किया गया है उनको सही विस्थापन हुआ है।
अब किसी के घर को उजाड़ के नहीं दूसरे के घर को बनाओ, ये कोई बनाने में बनाना थोड़ा ही है भाई। विकास तो जब मानो कि जब हमारा जो वहाँ से भगाए हैं उसका सही वो करें, वो है विकास तो। अब एक आदमी को दुखी करके नहीं एक आदमी को राजी कर लो, ये कोई विकास में विकास थोड़ा ही है। ये तो सर्वनाश है, विकास थोड़ा ही है ये।
आपके परिवार में कितने लोग हैं, कितने लोग यहाँ पे आए हुए हैं?
हमारे परिवार के हमारे परिवार के नौ दस परिवार हैं। हमारे जो हमारे जो परिवार परिवार है।
तो आ, सबको आ, ये ज़मीन मिली हुई है, सबको प्लॉट मिला है?
हमारे वहाँ जैसे तीन तीन सौ मीटर की जगह ही वहाँ, जो यहाँ आके नहीं हमें पचास पचास मीटर जगह दी है। ये ना इंसाफी हुई है हमारे साथ। <clears throat> आधी जगह भी ना दी।
अच्छा, ये बताइए कि जब जब वो आपसे मंजूरी वगैरह ले रहे होंगे तो ये पता था आपको कि आपको इतनी इतनी ज़मीनें मिलेंगी, पचास मीटर मिलेगा जो भी?
पहले ना बताई, पहले तो ये बताई कि भाई हम आधी जगह देंगे।
अच्छा।
हाँ, मलबे का पैसा इतना देंगे, वो भी उसमें भी झूठ बोली है इनने।
हम्म, हम्म। तो मुआवजे के रूप में कुल कितनी राशि मिली है आपको?
मुआवजे के उसमें <clears throat> जो मैं अपनी बताऊं, छः लाख छत्तीस हज़ार तो मेरे आए हैं और मलबे के आए हैं छः लाख के करीब मलबे के आए हैं और एक प्लॉट मिला है बस पचास मीटर का, ये मिला मुझे।
हाँ, अपनी बताइए। हम्म,
हाँ, जबकि मेरे चार लड़के हैं और तीन लड़की हैं।
हम्म।
बताओ उनका कहाँ से कर, मैं करूँगा।
अच्छा, एक एक बार थोड़ा सा हमें समझाइए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि विस्थापन कर दिया तो यहाँ से उनको शहर में ज़मीन दे दी। थोड़ा ये भी बताइए कि आप जैसे गांव में रहते हैं तो वहाँ एक आपकी बनी बनाई पूरा सिस्टम होता है, आपके आय का भी ज़रिया बना होता है, यहाँ पे आने की वजह से किस तरीके से वो प्रभावित होता है?
यहाँ तो सारे ही प्रभावित है। यहाँ न, ना तो जो हम कमाते थे ना वो कमाई रही, और जो हमारा काम छूटा है जैसे छः महीने लगे इसे बनाने में, न उसमें हम फुल परेशान रहे हैं।
अच्छा, आपको बनवाने में कितना खर्चा आ गया?
बनवाने में आए हमारे सोलह सत्रह लाख रुपए आए हैं।
अच्छा, सोलह सत्रह लाख लग गया।
हाँ।
अच्छा अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि गांव में आपके पास कमाई का जरिया था, तो गांव में कैसे कमाते, मतलब वो कैसे आपके लिए आय का?
मेरा वेल्डिंग का काम था, मैं वेल्डिंग का काम करता था। अब जब मैंने आके नहीं यहाँ छः महीने गुजारे हैं इसे बनाने में, तो वो काम मेरा फेल होगा। भाई छः महीने अगर जो किसी की दुकान बंद रहेगी उसमें क्या बचेगा? कुछ बचेगा? वो ख़त्म होगा मेरा।
हम्म, हम्म। अच्छा, बताइए कि चुनाव का मौसम चल रहा है और अभी मैंने देखा कि कांग्रेस के नेता गए हैं और भी लोग आते रहते होंगे, तो इन लोगों का क्या कहना है? आप ये अपने अपनी परेशानी आप उनको भी तो बताते होंगे।
जो फिलहाल सरकार है वो तो आई ना रहे हैं, जिसकी फ़िलहाल सरकार है, और जो वैसे उनके खिलाफ है वो आवे हैं, तो वे आवे कि हमें वोट करो और हम तुम्हें सारी समस्या का समाधान करेंगे, वो उनके खिलाफ बोले हैं।
अच्छा,
अब किसकी सच है, क्या है, क्या ना है, अब क्या बता सकते हैं।
समस्या तो यहाँ पे काफ़ी है।
अच्छा, तो आइए हम लोग और लोगों से बात करते हैं। हम लोग जब सुबह सुबह शुरू शुरू में यहाँ पहुँचे तो अम्मा थी, उनको कुछ बता रही थी, थोड़ा उनसे बातचीत मैं कर लूँ। तो भैया इधर आइएगा तो एक सेकेंड। अम्मा बताइए क्या कह रही थी आप जब हम यहाँ पे आए तो आप कुछ समस्याओं के बारे में बता रही थी कि यहाँ क्या दिक्कत आ रही है।
हमें सब तरह की दिक्कत आ रही है जी यहाँ पे। ढोर हमारे बिक गए। हमने ना सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी हज़ार की साठ साठ हज़ार की भैंस ली, वो सब हमारे नहीं पानी के भाव में गई है। हमने नौ का माल सौ में दिया अपना मजबूरी में, है नहीं।
हम हम पे नहीं तो ज़मीन थी, नहीं जायदाद थी, भैंस से और भूस की बुग्गियों से
कुछ अपन गुजारा करते थे हम अपने हमारे बच्चे हैं। अब यहाँ हमारा प्लॉट पड़े हैं खाली, हमें पैसे भी नहीं आया हमारे बच्चों का, दो बच्चों को पैसा नहीं आया हमारा।
कितने बच्चे हैं आपके?
बच्चे हैं ये सात भैया हैं, एक लड़की है, तो उनके बच्चों को पैसे नहीं आए, दो के।
प्लॉट आ गया है, पैसे नहीं आए
हाँ पैसे नहीं आए बेटा अभी हमारे। और हम इतने परेशान हैं यहाँ कि हम जाड़े मरे बीमार रहे हैं हम, और हम जाड़े मरे हैं बेटा, हमारे मकान भी ना बन के दे रहे हमारे बच्चों पे।
जी।
नहीं तो आप कह रही थी कि आपको पहले से वहाँ निकाल दिया गया और सर्दियों में बाहर रहना पड़ता है।
हाँ बाहर रहना पड़ा, हमारे जच्चा तक नहीं रुकन दे हमारे वहाँ पे। हमारे जच्चा को भगा दिए घर में से निकाल निकाल को चलो यहाँ से लेके चलो तुम, मकान फोड़ दिए, दब रहे हमारे बच्चे चद्दरों में दब गए वहाँ पे गाँव में।
यहाँ पे आके हम चदरों में दब गए नीचे।
हैं इतना सा बच्चा हमारा दो दिन की जच्चा ही हमारे जो घर से बाहर से निकाली गई गाँव में।
हमने भाई सारे सारे प्लॉट फोड़ दिए थे, हमने एक कमरा छोड़ा था अपनी माँ के लिए और अपनी भाभी के लिए जो चाहिए उनके लिए रख दिया हमने।
हाँ
मन की सब बाद में फोड़ेंगे। हमारे वो बुलडोजर से वो भी तोड़ने के लिए तैयार हो गए, बुलडोजर चला दी उस पर भी।
उसे भी तोड़ गए, पुलिस गई, पुलिस ने हमारा सामान बाहर फेंक दिया सारा, और हमारा जच्चा हाथ से पकड़ के भगा दी बाहर। यानी बच्चा भी हमारा
शासन दिया गया था कि आपका एक हफ्ते में पैसा आ जाएगा, लेकिन दो दो बच्चों का पैसे नहीं आया।
अब तक भी नहीं आ रहा हमारा।
शासन देने के बाद और आज तक नहीं आया। आज हमें छः सात महीने हो गए हैं।
और हमने यहाँ बहुत तंगी में हमने यहाँ टाइम काटा अपना, जब वहाँ से भगाए गए हैं। अब गरीब आदमी पैसे, हम मालदार आदमी तो भैया पैसे तो अपने मंगा लिए, किसी कोई किराए पर रहेगा, हमको तो किराया भी मुफ्त नहीं हुआ, हम किराए हैं,
गांव के दलालों ने हमें नुकसान पहुंचाया है।
हमारा तो किराया भी नहीं है हम पर, जो हमारे बच्चों को हमने यही धूप में ताप में यही रखे अपने बच्चे, बारिश में भीगे हैं, और अब जाड़े मर रहे हैं बच्चे हमारे।
नहीं तो ये बताइए कि आपको जाड़े में बाहर क्यों रहना पड़ता है? मतलब
जब हमारे मकान नहीं बनने,
सर सरकार ने टाइम नहीं दिया सर, सरकार ने टाइम नहीं दिया हमें।
अब जो अब जो है ना, अब हमारे मकान नहीं बने हैं तब हम जाड़े में तो मर ही रहे हैं। अब भी जाकर जो तुम प्लॉट खाली अब दे बने रही है दे, अब बताओ इनमें कैसे रह लें हम बच्चों को लेकर। एक भी पड़े प्लॉट खाली पड़ा हमारा और अब उसमें बिगड़ पैसे, क्या करें बेटा हम बताओ।
मतलब उन्होंने इतना समय नहीं दिया कि आप ये बनवा लीजिए और फिर वहाँ से खाली करिए।
नहीं जी, पहले यहाँ तो कुछ भी नहीं, वहीं से पहले वहीं फोड़ा तोड़ी कर दी जब भगाए गए हम वहाँ से, जब यहाँ के चौड़े में पड़े अपने बच्चों को लेकर।
अपने धन ढोर को, जच्चा को, अपने को अब लेकर पड़े छोटे मोटे बच्चे हमारे।
यहाँ पे जेंट्स लेडीज जो भी लेटरिन बाथरूम की भी समस्या थी यहाँ पे बहुत।
कितनी परेशानी बेटा, ये टट्टी पेशाब को भी जगह नहीं है। बताओ कहाँ चौड़े में बहू बेटी है, जिसकी सियानी समानी बहू बेटी कहाँ जाकर टट्टी पेशाब करें। ऐसे ताड़े गए वहाँ से। और नू कह दी यहाँ से भगो तुम, और ना मकान तोड़ोगे ना भगोगे जेल जाओगे। अधिकारियों ने कही वहाँ जा जाकर गाँव में हैं, जब वहाँ से भगाए गए हैं। जिनके पास पैसा हुआ तो अपने रह ले, अपने किराए पे चले गए। हमारे पास पैसा नहीं, हम अपने बच्चे अपने जन कैसे कैसे गुजारा करा यहाँ ला के।
आज भी परेशानी में है।
और अब भी परे हमें वही जो परेशानी जब ही ना बेटा वही परेशानी अब है हमें यहाँ। हमारे बच्चों को अब कर्ज पानी ले लेकर हमारे बच्चे मकान बना रहे हैं बुरे भले, ये भी ना बन कर दे रहे अभी। किसी पे पटाव नहीं आ रहा, किसी पे कुछ नहीं हो रहा।
अच्छा अम्मा, वो जो जिस गांव में आप रहते थे वो कि, कितना पुराना है, कब से रह, मतलब?
तो हमारे तो बड़े बूढ़े बहुत दिन आ गए हैं बेटा, हमारे तो वहाँ हमारे बड़े बूढ़े गुजर गए, तीन चार पीढ़ी, चार पाँच पीढ़ी, क्या दसों पीढ़ी गुजर गई जब से हम रहते थे उस गाँव में, नंगले शरीफ खां में। बहुत दिन पुराना गाँव था वो।
दादा परदादा परदादा भी परदादा भी यहीं से रहते आए हैं।
हाँ हमारे बहुत बड़े बूढ़े बुजुर्ग हैं हमारे, ख़त्म हो गए सब वहीं पे। बहुत पुराना गाँव हुआ, कोई नू ना कभी नए वहाँ का आके बसे हैं। दस बीस पीढ़ी बदल गई जबकि वो गाँव वहाँ बसे हुए।
अच्छा, नेता वगैरह जो आजकल चुनाव में आ रहे हैं तो आपकी बात होती है उनसे? आप लोग कहते हैं कि क्या हमारे सामने ये दिक्कत है और वो कुछ बताते हैं समाधान?
कुछ नहीं बताते बेटा, कुछ भी नहीं बताते, चले जाते हैं,
आश्वासन देते हैं खाली।
खाली भाषण देकर चले जाते हो। तो हमारे सुनते ही ना है, ना गांव में सुनी ना यहाँ सुनने, कोई किसी ने नहीं सुनी गरीब आदमी की।
गरीब की कोई सुनवाई नहीं है, सुनवाई है तो सिर्फ पैसों वालों की सुनवाई है यहाँ पे, और
नहीं है जी। द-, दलालों ने पैसे नहीं आंदे, हमारे बच्चों के पैसे दे दिए हमने, किसी को पचास हजार दिए, किसी को दस बीस कर्ज के ले लेकर ब्याजू पैसे ले लेकर हमने पैसे दिए हैं, और वे पैसे भी हमारे नहीं, वो भी हमारे ऊपर दो तीन लाख का रुपया का कर्ज रखा हमारे बच्चों के चक्कर में, और पैसे अब तक भी नहीं आए।
और किसी गरीब आदमी की कोई सुनवाई नहीं।
दलाल मतलब दलाल कैसे है इस बीच में?
ये दलाल नूहे के पैसे खा जावे, अब तुम कह लगो नु लाओ तुम मुझे दे दो पचास हजार रुपये, मैं तुम्हारे बच्चों के पैसे डलवा दूंगा, कि तुम आज आज हम डलवा दूंगा।
जो पैसे मांगते हैं आधे आधे में कोई दो लाख मांगता चार लाख।
पैसे ले लिए और पैसे डलवाई नहीं। अब बताओ क्या गरीब आदमी के लिए तुम्हारा जावा है, बताओ बेटा तुम हैं, पैसे भी नहीं दिए और वे पैसे भी नहीं आए।
पटवारी ने भी पैसे खाए हैं हमसे। जो पटवारी था उसने भी पैसे, उसने देखा था क्या नाम है, कौन सा घर किस पोजीशन पे है, उसे तो सब पता था।
हाँ
उसने भी पैसे खाए, सब उसके घर पे जा जा के पैसे दिए हमने, लेकिन हमारा काम नहीं हुआ। हमारे बच्चों के पैसे आज तक नहीं आए, दो दो बच्चों के प्लॉट आ गया, पैसे क्यों नहीं आए?
आए ना हमारे बच्चों।
पैसे इस वजह से नहीं आए क्योंकि दलालों ने बोला था आधे आधे में काम होगा, और जो वहाँ पे अठौती पे बैठे हुए हैं अधिकारी, उन्होंने भी उन दलालों की बातों में आके पैसे खाने के चक्कर में हमारे पैसे नहीं डाले, हमारे टोकन नहीं काटा आज तक।
क्यों? क्योंकि दलालों ने बोला था इनसे आधे आधे पैसे आएंगे, कुछ तुम रखना कुछ हम रखेंगे, इस वजह से ये सब कम हुआ है हमारा। आज तक भी हम परेशान हैं।
दो, दो बच्चों को पैसों में नू कही कि हमें पाँच आधे मिलेंगे तुम्हें, एक बच्चे के पैसे मिलेंगे, एक के हम खाएंगे। हैं, और जो तो हमारे तो एक बच्चे के उसमें कर्ज भी नहीं पट रहा, हमने जो कर्ज लगा के लगाया ब्याजू पैसे ले लेकर हमने कर्ज लगाया।
सिस्टर की शादी में हमने शादी का कार्ड लगाया था, पटवारी के घर भी पहुंचाया था शादी का कार्ड। उन्होंने बोला शादी कर लो कर्ज पानी लेके, लेकिन शादी के एक हफ्ते बाद तुम्हारे पैसे आ जाएंगे। उसके बाद भी हमारा पैसा नहीं आया और आज भी उस कर्ज का हम पैसा ब्याज का भर रहे हैं, लेकिन कर्ज नहीं दिया जा पा रहा। क्यों? कर्ज दें या घर बनाएं अपने बच्चों के लिए, सर पे छत बनाए बच्चों के लिए, या क्या नाम है कर्ज दें किसी का। और पटवारी ने दलालों की बातों में आके पैसे नहीं गिरवाए, नहीं वो आया। दादरी का वो पटवारी है।
कितना, कितने पर लोग हैं आपके परिवार में?
हमारे परिवार में हम हैं नौ और दस में, दस में हमारी मम्मी है, मतलब सात हम भाई हैं, आठवीं एक हमारी बहन है सिस्टर जिसकी हमने शादी करी थी, और नौवीं हमारी मम्मी है। उनमें से छोटे वाले भाई का प्लॉट भी आ गया हमारा, लेकिन पैसे नहीं आए। पैसे दलाल नहीं आने दे रहे गांव के। दलालों ने मुखबरी कर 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 के नहीं कहा कि आधे आधे में ये गिरवा लेंगे, इस वजह से पैसा नहीं आने दिया।
आधे पैसे हमें दो।
और मेन समस्या क्या है, हिंदू हो या मुस्लिम हो, कोई भी हो, सबसे मेन समस्या होती है मृत्यु। मृत्यु मृत्यु की मतलब है कि मरने के बाद वो कहाँ जाएगा। नहीं जलाने के लिए शमशान, नहीं दफनाने के लिए कब्रिस्तान, कोई भी चीज़ नहीं दी है। और यहाँ पे कम से कम जब से हम आए हैं अब तक हमारी पचासी मृत्यु हो चुकी है, हिंदू मुस्लिम की दोनों की। सी जा Jewar भेजते हैं, Jewar वाले बोलते हैं अपने उससे बोलो, क्या नाम है जो तुम्हारे यहाँ का वो है प्रधान, क्या बोलते हैं उसे, विधायक बोलिए, जो विधायक मान लीजिए, विधायक ने सबसे पहले क्या करना चाहिए था, यहाँ पे बिजली की समस्या करनी चाहिए थी, लैट्रिन बाथरूम की समस्या करनी चाहिए थी, वो कुछ नहीं करी।
हाँ, स्थानीय प्रतिनिधि, विधायक। हाँ हाँ।
नहीं कब्रिस्तान आज तो आज तक भी नहीं दिए। मरते हैं कोई कहीं ले जाता है अपनी रिश्तेदारी में, कोई कहीं ले जाता है, लेकिन ये किसी ने भी नहीं बोला कि पहले ये करना चाहिए। ये समस्या है, आज भी परेशान है। तो इस BJP सरकार में तो सबसे ज़्यादा परेशानी किसान इंसान को हुई है और मजदूर आदमी को हुई है। मजदूर और किसान तो सबसे ज़्यादा परेशान इस इस सरकार में मरा है। गरीब आदमी सबसे ज़्यादा इस सरकार में मरा है, इससे ज़्यादा किसी में नहीं। गांव में थे पाँच सौ रुपये की मजदूरी करके आते थे, भूस की ट्रॉली भर के, उसमें से तीन सौ घर बचाते थे, दो सौ रुपया का राशन ले आते थे। जब से ये सरकार आई है इसमें दो सौ रुपये का तो तेल ही कर दिया है किलो। या तो राशन ले लो, मजदूरी करने पे भी राशन नहीं आता घर का, चाहे वो कितना ही फ्री दे रही सही सरकार, फिर भी वो नहीं होता। बड़े परिवार में क्या होता है, बड़े परिवार का कोई इतना राशन दे देती है वो जो काट ले, एक हफ्ते में ख़त्म, दूसरा हफ्ता कहाँ से आएगा।
तो इस सरकार ने महंगाई कम और मजदूर ज़्यादा मारे हैं, महंगाई सबसे ज़्यादा करी है और मजदूर ज़्यादा मारे हैं। ये परेशानी हुई है इस सरकार में। यहाँ की जितनी भी आरआर की साइड है, यहाँ पे कोई भी BJP को सपोर्ट नहीं करेगा।
चलिए, हम पार्टी विशेष नहीं, मुद्दों पे एक बार बात करते हैं कि इससे पहले आप कहीं काम करते थे, रोजगारी कहाँ?
जी, रोजगारी हमने दिल्ली तक करी है और इतनी नीची नीची करी है वो कर भी नहीं सकता। मोमदर होने के बाद भी हमने ऐसी ऐसी नौकरी करी है जो कर नहीं पाएगा, सिर्फ इस सरकार की बदौलत। ना तो हम पाँच सौ रुपये में दिहाड़ी करके आते थे, भूस की ट्रॉली भर के आते थे, भूस की ट्रॉली में जो मजदूर आम आदमी मजदूरी करता, किसी के घर बेलदारी करी आए, किसी के घर यहाँ किसी का कुछ भी करके आए, मजदूरी करके आए पाँच सौ रुपये की, उसमें दो सौ का राशन ले आए, तीन सौ अपने बच्चों के लिए बचा लिए पढ़े पढ़ाई शिक्षा के लिए। लेकिन जब से ये सरकार आई है, बच्चों के पढ़ाई के भी खर्चे नहीं झेल रहे, इतनी परेशानी हो रही है।
नहीं, लेकिन आप इससे पहले काम क्या करते थे ये बत-, जैसे देखिए, सरकार का बहुत सारे लोगों का ये दलील है कि आपको गांव से निकाल के शहरी एरिया में बसा दिया गया है, यहाँ आपके पास रोजगार के बहुत सारे अवसर होंगे।
वो जब होंगे जब हमारे बच्चे मर जाएंगे भूखे प्यासे, अभी तो नहीं है ना। जब तक वो मज, जो उन्होंने लाए हैं, वो जो लेके आए हैं रोजगार के लिए, हैं ये बताइए।
किसने बताई भैया गांव से निकाल के शहर में बसा दिए?
नहीं, मैं ये नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसी दलील होती है प्रशासन की।
प्रशासन ये कह रहा है कि भाई आप लोगों को गांव से निकाल के शहर में बसा दिया है।
यहाँ बैठ जाइए आप, यहाँ बैठ जाइए, इनके पास बैठिए,
दिया भैया एक मिनट को थोड़ा सा वो ये देख ले वीडियो।
आ जाओ अब इधर। हाँ हाँ, थोड़ा सा अच्छे से बात करते हैं।
हाँ जी, कौन कह रहा है इस चीज़ को कि हम गांव से निकाल के शहर में बसा दिए?
हाँ,
हम तो ऑलरेडी पहले ही सरकार ने शहरीकरण करके हमें मुआवजा दिया है। हमारे जो ग्रामों का मुआवजा दिया ना सरकार ने, वो सरकार की नीति और नीति नियत दोनों ही खराब थी। हमें रातों रात शहरीकरण कर दिया। हमारे जो अट्ठारह गांव airport में पहले चरण में छः गांव जा रहे हैं, दूसरे फेस में चार गांव जा रहे हैं और तीसरे फेस में छः गांव जाएंगे, आठ गांव, अट्ठारह गांव जाएंगे टोटल, जिनकी ग्राम पंचायत की प्रधानी ख़त्म कर दी और रातों रात उन गांवों को शहरीकरण कर दिया इस सरकार ने, ताकि मुआवजा दो हज़ार तेरह के कानून के हिसाब से शहरीकरण का दो गुना और ग्रामीण का चार गुना, चार गुना ना दे के भैया दो गुना तो मुआवजा दिया हमें,
चार गुना तो दिया भी नहीं।
दो गुना मुआवजा दिया। हम तो शहर पहले बना रखे हैं सरकार ने। जबकि आप अगर गए हो हमारे गांव की तरफ उधर तो आपको पता चल रहा होगा ये जहां आप आए हो ना फिलहाल विस्थापन में, ये भी शहर नहीं है वो पूर्ण रूप से अभी नहीं है ना शहर, लेकिन सरकार की नीयत खराब थी, हमें पहले ही इन्होंने शहर कर दिया और हमें मुआवजा दो गुना दिया, ना कि चार गुना। और ये चंडीगढ़ सिटी बसाने की बात कही थी इन लोगों ने कि चंडीगढ़ की तर्ज पर हम सिटी बसाएंगे। आप देख लो चंडीगढ़ है या गांव है, सीवर लाइन की यहाँ समस्या, बिजली की यहाँ समस्या, गरीब आदमी आज भी परेशान है, युवाओं को रोजगार ना भैया, डबल एम ए करके ठाली बैठा पड़ा हूँ।
डबल ए में किया आपने?
हाँ भैया, हाँ, हिस्ट्री में
डबल ए में किसमें किसमें?
हिस्ट्री में एमए किया आपने, और दूसरा वाला
हाँ, एक बार ना दोबारा भी हिस्ट्री में करी, फिर
किस लिए?
करनी पड़ेगी मजबूरी में, कहीं ना कहीं तो कुछ तो जुगाड़ मिलेगा। तीन साल नौकरी करी है सरकार ने, कोरोना काल ने भैया नौकरी भी खत्म कर दी।
कहाँ नौकरी करते थे आप?
Noida में
नहीं मतलब किस जगह, किस चीज में?
ऑटोमोबाइल्स में
ऑटोमोबाइल्स में करते थे। अच्छा, फिर तो कब से, कब से नौकरी गई आप,
खत्म नौकरी, जब पहला फेज चला था कोरोना काल का।
और फिर दोबारा नौकरी नहीं मिली?
दोबारा कंपनी ना खुली भैया, आधी ज़्यादा Noida में कंपनी ताले लग गए, प्लस लोकल आदमी नौकरी ना मिल रही। हर कंपनी के बाहर बोर्ड लगा पड़ो, 200 किलोमीटर से दूर के बंदे लिए जाएंगे, लोकल बंदे ना लिए जाएंगे। बताओ क्या करो जा, कहाँ जा भैया, बताओ आप कहाँ जा,
अच्छा एक बात बताइए कि आप करीब छः सात गांव, छः गांव यहाँ, सात गांव आए हैं, बारह हज़ार परिवार हैं, तो आप लोग सब मिल करके इस मुद्दे को रखते क्यों नहीं है प्रशासन के सामने विरोध प्रदर्शन के रूप में?
किसके सामने, किसके सामने? डीएम के सामने रख दिया, एसडीएम के सामने रख दिया, अपने विधायक के सामने रख दिया, भैया आश्वासन दे मैं सब बीते हुए एक साल से आश्वासन दे रहे हैं हमें तो। बताओ क्या करो जा।
अपना झोला भरते हैं, अपना झोला भरते हैं, गरीब की कोई नहीं सुनता।
बिजली के बिल जब हमारे गांव वहां से हमसे सहमति ली जा रही ना भैया, उस टाइम हमसे कहा गया था कि आपके यही बिजली के बिल आपको वहां मिल जाएंगे, लेकिन आज क्या है, आज दस हज़ार रुपये बारह हज़ार रुपये बिजली का बिल का वसूल करा जा रहा।
कैसे दस बारह हजार
कनेक्शन कनेक्शन कनेक्शन, ये देखो इधर देखो आप, ये प्लॉट है पचास मीटर का, इसके अंदर जो केबल दबी हुई है आठ सौ मीटर, आठ सौ रुपये पर मीटर उसका चार्ज लिया जा रहा हमसे एक कनेक्शन पे।
कनेक्शन लगाने के? हाँ,
यदि हमारे पिताजी के नाम पे अलग प्लॉट मिला, हमें अलग मिला, दोनों का अलग ही कनेक्शन कराना पड़ेगा अब, या हम मैरिड हैं या अनमेरिड हैं।
मतलब कनेक्शन लगवाने का बारह हजार रुपए है,
हाँ जी,
मैरिड हो या अनमेरिड हो।
पाँच परसेंट कनेक्शन हुए बीते आठ महीना में यहाँ, इसी वजह से पिचानवे परसेंट लोग अंधेरे में पड़े।
बाकी बाकी घरों में अंधेरे हैं।
हाँ जी, किसी भी घर देख लो आप, किसी भी एक भी नहीं हुआ। विधायक जी ने हमारे कह दी, डीएम एसडीएम ने आश्वासन दे दियो, अभी तक तो भैया बिजली विभाग ने कही ना। क्यों? मोदी जी प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं हर चीज़ को, तो भैया कंपनी तो प्राइवेट जब हो चुकी, लाइट प्राइवेट हो गई, अपनी मनमानी करेंगे।
अच्छा, वहाँ गांव में बिजली का क्या रेट था
वहाँ तो ये भैया ढाई सौ तीन सौ रुपये बिल आ करो महीना को।
महीना, और यहाँ?
अब यहाँ कनेक्शन ही नहीं है तो हमें क्या पता क्या रेट आएगा बिजली का बिल। और वैसे भी शहर बना दिए तो भैया आठ दस रुपये यूनिट तो कम से कम, आठ रुपया दस रुपये यूनिट तो शहर में कम से कम है बिजली का बिल। अब यहाँ कनेक्शन ही ना हुए भैया, कैसे बताई जा क्या रुपये यूनिट देंगे।
अच्छा ये बताइए कि जैसे जब वहाँ पे airport बनाने का प्रस्ताव बना होगा और आप गांव वालों से मंजूरी ली जा रही होगी, तो आपको क्या ये जानकारी दी गई थी कि आपको कहाँ बसाया जाएगा, कितना प्लॉट मिलेगा, क्या मिलेगा? जो आज आपके हिसाब से समस्या आ रही, तो ये सब सवाल उस समय आपके दिमाग में नहीं आए?
सारे सवाल थे और सारी चीज़ें सरकार के सामने रखी गई थी, लेकिन हमसे सबसे पहले जो सहमति ली गई वो इस आधार पर ली गई कि airport यहाँ बनेगा या नहीं बनेगा, यही सहमति ली गई, जिसका सत्तर परसेंट दिखा के हमारे यहाँ का जंगल अधिग्रहण किया गया।
अच्छा, अच्छा,
हमारी जो ज़मीन अखबारमेंट करी सरकार ने, वो किस आधार पर करी कि हमें बताया गया, बहुत ऊंचे ऊंचे ख्वाब दिखाए गए भैया हमें मोदी जी की तरह। चप्पल वाले, हवाई चप्पल वाले हवाई जहाज में घूमेंगे, जूता वाले तो घूमना रहे महंगाई में भैया, हवाई चप्पल वाले कहाँ घूमेंगे।
हाँ,
हमें भी ऐसे ख्वाब दिखाए गई। आगे जनता भोली वाले किसान जनता आदमी है गांव देहात में, तुम्हें पता ही है यार, आगे बहकावे में जनता।
हाँ। अच्छा, ये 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 इसका प्लान तो बहुत पहले से चल रहा था ना जे, Jewar airport का बनाने का, ये पिछली सरकार से ही है ना शायद।
हाँ हम्म ये बहुत पहले से मायावती की सरकार में कभी इसका हमने, हम बहुत छोटे छोटे
हाँ। नहीं, लेकिन ये मंजूरी कब ली गई आपसे, सहमति?
सहमति ली गई भैया हमसे 2017 के लास्ट में, मोदी योगी जी की सरकार बनने के बाद।
अच्छा।
अठारह में ली गई थी।
और हमें भी पता ना भैया कब कब में कर रातों रात हम शहरीकरण कर दिए। हमें तो जब मुआवजा मिलोगे तुम्हें दो गुना मिलो, तुम शहर में हो, जब पता पड़ी भैया कि हम लंदन में रहे, मैं गांव में ना रहे मैं। अब लंदन तुमने देखी है भैया कैसी है, हमें तो बाद में मालूम पड़ी भैया कि हम शहर में हैं ना कि ग्राम में हैं। अब गांव तुम देख रहे हो भैया, गांव है शहर है, क्या चीज़ है क्या नहीं है।
अच्छा, यहाँ पे बारह हज़ार तो बहुत बड़ी संख्या होती है परिवारों की एक तरीके से, तो रोजगार का कोई जरिया यहाँ पे है? जैसे यहाँ जो लोग आए हैं तो उनके लिए कोई रोजगार का दिख रहा है?
शिक्षा पहले तो कोरोना काल में बेकार हो चुकी बच्चों की, जो हमारे वहाँ से प्राइमरी स्कूल इंटर तक इंटरमीडिएट वाले स्कूल सारे ख़त्म हुए भैया, कोई स्कूल नहीं है, शिक्षा कोई भी व्यवस्था नहीं है अभी यहाँ, शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं है, बालक आवारा डोल ले भैया घूमते हुए, शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं है फिलहाल। प्राइवेट स्कूल है तो वो भी अभी बंद चल रहे हैं कोरोना काल में, लॉकडाउन वगैरह वीकेंडली वगैरह इसकी वजह से बंद चल रहे हैं ना। बाकी शिक्षा की अभी कोई व्यवस्था ना है। स्कूल है भैया अभी चार ईंट रखी गई है स्कूल में बीते हुए एक साल में, जबकि सरकार को यहाँ बसाने से पहले ये चीज़ तो देनी चाहिए ना, सड़क, सीवर लाइन, स्कूल, ये सारी चीज़, लाइट की व्यवस्था देनी चाहिए ना पहले ही, तभी तो यहाँ बसाए जाते।
कुछ भी नहीं है।
कुछ नहीं, जब यहाँ आए थे ये जंगल था,
नहीं नहीं, ये पूरे इलाके का मामला है या सिर्फ यहाँ का है?
पूरे इलाके का मामला। आप यहाँ नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप यहाँ बैठे हो हमसे पूछ रहे हो, हम बता रहे हैं, पूरे छः गाँवों में बारह हज़ार तेरह हज़ार परिवार आए, किसी से जाके पूछ लो। जिस टाइम हम यहाँ आए भैया जंगल और डर लगे हो। जब यहाँ आके हम शुरुआत में हमने अपने मकान की चिनाई करी, जिले में कितने D D M S D M हो भाई सब, कितने हो? एक ही हो। हमारे छः गाँवों पर छः डी एम छः एस डी एम लगा दिए। जिस टाइम हमारे गाँवों का विस्थापन किया गया इन्होंने ज़बरदस्ती, एक महीने के अंदर अंदर पूरे गांव चौमासे के महीना में जब भाइट और बगरो बारिश ऊपर से पड़ रही, जिन पे भैया गुंजाइश ही वे तो रह लिए किराए पे जाके, गरीब आदमी डोल रहे झुग्गी झोंपड़ी में। आज भी अगर आप हमारे उन गाँवों में जाओगे ना, जिन लोगों की समस्या भी बाकी है, पैसा नहीं आया, किसी का मटेरियल का नहीं आया, किसी का बच्चों का पैसा नहीं है, वो लोग आज भी वहीं रह रहे हैं।
आप जाओ उन गाँवों में, छह गाँवों में जाओ, छह गाँवों में कम से कम छः सौ परिवार मिल जाएंगे तुम अब भी वही रह रहे। हजारों टीवी वाले उनकी बात रिकॉर्ड करके ले गए, आज तक तो भैया कहीं दिखाई ना, तुम दिखा दो तो अलग बात है भैया।
नहीं दिखाता कोई नहीं है, आप दिखा दो तो अलग बात है, दिखाता कोई नहीं है।
बीसों भैया मुँह से बात करके चलेगा, आज तक बिना दिखाई का ना।
मेन समस्या यही होती है। अगर योगी योगी या मोदी को इसका भी मृत्यु हो जाती है तो ये समझ लो मृत्यु वहाँ उस कहाँ पे जलाए जाएंगे या दफनाए गए जाएंगे।
शमशान हमें ना दिए, कब्रिस्तान हमें ना दिए,
मेन चीज़ ये होती है, ये नहीं दिखाई, ये नहीं बताया गया।
रास्ते तुम देख रहे हो, फोर लेन के हाईवे पर निकल के आए होगे, अभी आए ना निकल के नहीं आप, ये रास्ते दिए। चोरों की यहाँ समस्या, बाउंड्री कूद जाओ, जंगल ही जंगल है भैया। लोग अपने सामान रात भर रखांगे, किसी भी टाइम आ जाइए तुम, कोई सरिया चुराने वाला डोल लो यहाँ, कोई कुछ चुराने वाला डोलो, कहाँ तक करें? क्यों गुंडा राज खत्म हो गई है नहीं UP में? गुंडा राज आके यहाँ देखो कितना गुंडा राज है।
क्या गुंडा राज खत्म हुआ है ये बताइए? BJP सरकार वाले खुद किसानों को कुचल रहे हैं अपनी गाड़ियों से, क्या गुंडा राज खत्म हुआ है? बलात्कार नहीं हो रहा, क्या नहीं हो रहा, सब चीज़ हो रही है इस सरकार में, कोई कम नहीं हुआ।
सौ मोटरसाइकिल, सौ मोटरसाइकिल इस सेक्टर में से चोरी हो चुकी जब से हमें आठ महीने से यहाँ आके बसे। सौ मोटरसाइकिल यहाँ से चोरी होगी।
हमने खुद अपनी एक मोटरसाइकिल चुरवाई है।
लोगों के पास पैसा है, वो तेरी गड़बड़ी हो रही भैया किसान के संग। सीधी साधे बेचारे किसान आदमी बैंक से गया पैसा निकालने, रास्ते में लूट लियो
अच्छा, ए, एक चीज़ एक चीज़ यहाँ पे जो मुझे पता चला, अम्मा भी बता रही थी कि बहुत सारे परिवारों को इतनी ठंड में भी छत नहीं पूरी तरीके से है, बाहर रहना पड़ता है, सोना पड़ता है।
भाई। वो किस वजह से रहना पड़ रहा हो? अब यही देख लो तुम, इनको एक प्लॉट मिलो लड़का को, दो और सामने खाली, और पैसा वाके पाँच लाख छियासी हज़ार आए ना। अब भैया वो मकान कैसे बना? ठंड में रहेगा या किसी फ्लैट में रहेगा बताओ तुम भाई। पैसा गरीब जिसके पास ज़मीन को पैसा आयो वो तो ज़मीन के पैसा से बना लेगा, लेकिन गांव की मूल रूप पूरी आबादी ऐसी तो नहीं है सबके सबके पास खेत हो, गरीब आदमी भी हो। जो गरीब आदमी दस परसेंट, पाँच परसेंट, बीस परसेंट हमारे गांव में आज भी परेशान है, कल भी परेशान है। हमारे पास तो खेती है, खेती के पैसा आ गया, हमने तो मकान बना लियो। ये गरीब आदमी है, ये बेचारे झुग्गी झोपड़ी में क्यों ना रहेंगे, क्यों पैसा ना मकान बनाने को।
अच्छा, बस एक
भैया इतनी ज़बरदस्त दलाली हुई है airport में ना, ज़बरदस्त दलाली हुई है, ज़बरदस्त।
हमारा गरीबी
डीएम, एसडीएम, तहसीलदार, पटवारी, कानीगो भैया सबने नोट कमाए airport में, सबने दबा के नोट कमाए। ये मैं एलिगेशन नहीं लगा रहा हूँ किसी के ऊपर, सबूत भी है मेरे पास में।
अच्छा ये बताइए कि जब इस बार आखिरी सवाल है कि जब इस बार आप वोट देने जाएंगे तो आपके दिमाग में क्या मुद्दे होंगे, किस आधार पे आपका ये जो Jewar airport का विस्थापित गांव है वो किस आधार पे वोट दे सकते
एक ही बात है भैया, वोट की चोट को हमला करेंगे अब तो हम, बस समझ जाओ अब तुम, जो हमारे साथ अन्याय हुआ वोट की चोट से हमला करेंगे, वहाँ को जवाब देंगे हम।
वोट की चोट का मतलब
जो हमारे साथ अन्याय हुआ, हमें चार गुने की जगह दो गुना मुआवजा दिया गया। लोग आज भी परेशान है, कब्रिस्तान ना मिले, शमशान ना मिले, मस्जिद आज तक ऐसी वीरान पड़ी है, मदरसे ना बने, मंदिर ना बने। अब वोट की चोट से जवाब दिया जाएगा योगी जी को भी और मोदी जी को भी,
मतलब वोट के जरिए आप प्रतिनिधियों को जवाब दें।
वोट के जरिए, वोट के जरिए।
बहुत बहुत शुक्रिया,
लास्ट यही ऑप्शन है। आम आदमी क्या कर सकता है भाई, लड़ नहीं सकते हम इन नेताओं से भैया। वोट बस यही एक आधार है हमारे पास में, और स्वतंत्र है वोटर इस देश में, लोकतंत्र में अधिकार है हमें भैया। वोट की चोट देंगे अब हम।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। आ, हम अपनी इस पूरे बातचीत को बंद करें उसके पहले आपको एक एक दृश्य हम दिखाना चाह रहे हैं, उसके बाद में हम अपने इस पूरी बातचीत को ख़त्म करेंगे। अब ये देखिए कि ये जो कॉलोनी यहाँ पे बनी है, यहाँ बीच में एक बहुत बड़ा सा पार्क ये छोड़ रखा है। मुझे लगता है कि प्रशासन ने ये सोचा होगा कि यहाँ जो आके बसने वाले लोग हैं वो शायद लाखों की मोटी सैलरी लेते होंगे और उन्हें ऐसे पार्क की ज़रूरत होगी। ऐसे पार्क बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शायद ये चीज़ इग्नोर किया गया है कि यहाँ जो लोग आए हैं चल के वो गांव से आए हैं और गांव के लोगों के लिए पार्क से पहले ज़रूरत होता है कि वो कहाँ पे अपना गाय भैंस और बकरी बांध सकते हैं। उसके साथ ही आपने यहाँ पे लोगों को सुना कि शमशान और कब्रिस्तान जो मृत्यु के बाद जो अंतिम संस्कार के लिए जो ज़रूरत होती है, यहाँ पे मुस्लिम और हिंदू धर्म के लोग हैं, वो नहीं है। तो एक तरीके से Jewar airport बन तो रहा है, उससे कितना विकास होगा वो तो आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन उससे विस्थापित हुए जो लोग हैं उनको मूलभूत सुविधाएं नहीं मुहैया कराई जा रही है। आप देख रहे थे the Lallantop. नमस्कार।